आज हम बनाएंगे पनीर का बर्गर यह देखे जी इसको मैंने थोड़ा एरेंज करके रखा हुआ है आपको मैं दिखाती हूँ सबसे पहले हमने पनीर को मेरिनेट करना है यह देखे यहाँ पर मैं पनीर के स्लाइस कट कर रही हूँ पनीर को मैं थाइकटर से कट करें इसे लुक बहुत ही सुन्दर आता है और इसे मैं प्रेट में रख लेती हूँ मैंने डाला है हंकर्ट, सॉल्ट, रेट चिली पाउडर, तंदूरी मसाला, आदा चमच बेसन, थोड़ा सा ओयल, जिंजर गालिक पेस्ट, सभी को मिक्स करके यह देखे मेरी नेशन तयार किया और अब मैं इसको पनीर के एक सैड में लगा देती हूँ, अब मैं इससे पांच मिनट के लिए छोड़ दूँगी, अब मैंने लिया यहाँ पर ग्रिल तवा, इसके उपर मैंने डाल दिया थोड़ा सा ओयल, और अब मैं यहाँ पर रख अब मैं इसके उपर यह जो मेरी नेशन बचा हुआ है, इसके उपर स्प्रेड कर देती हूँ, यह दिखे जी, इसको मैं अच्छे से इसके उपर लगा देती हूँ, यह बचा हुआ पेस्ट है, मैं इसके उपर लगा दिया है, और अब हम पनीर को अच्छे से दोनों रिमेंसे और साहां , आपकेश के बिदेंटेंटेंटेंटे क्रिपेंस कें मैं शाये मुंकी लेकर नुरू कहा नियूंदेंटें के देश्टाइज द Sur a butter चोशे से के अपिति Зब्वार और अगेन थोड़ा से मैंने डाला है बैल पेपर यानि बैल पेपर के रेड केप्सिकम फिर मैंने थोड़ी सी डाल दी है ग्रीन चटनी और अब मैं इसके उपर डाल रहे हूं हनी मस्टर्ड सॉस मुझे बहुत पसंद है मैंने वैसे भी वीडियो डाली हुए आप इसी चेक कर सकते हैं और उपर से कवर कर दिया पाव से और यह देखिए जी साथ में गार्निशिंग कर दी थोड़ा सा अन्यान और बैल पेपर से और यह डाल दी ग्रीन चटनी तो देखिए जी हमारा रेडी हो गया पनी टिका बर्गत यामी फोलो फो मोर